आप सभी अपने फ़ोन को डेली ज़रूर से चार्ज करते होंगे, ठीक है? अगर आप अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं ना तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को जो चार्जिंग की ट्रिक बताने वाला हूँ, ये ट्रिक आप सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है, ठीक है? और इस ट्रिक को अगर आप अपने दोस्तों को दिखाएँगे ना, या फिर आपके दोस्त अगर इस ट्रिक को आपके फ़ोन में देखेंगे तो देखने के बाद पूरी तरीके से चौंकने वाले ठीक है? तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देख सकते हैं, ये मेरा चार्जर है, और जैसे ही मैं अपने फ़ोन से मतलब अपने चार्जर को यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
आपका फ़ोन चार्ज में लग गया है।
तो यहाँ पर आपने सुना इस तरीके से आपका भी फ़ोन आपको बोल के बताएगा, ठीक है? और जैसे ही कोई चार्जर को हटाएगा
किसी ने फ़ोन को चार्जर से हटाया है।
तो यहाँ पर आप सुन सकते हैं, इसी प्रकार से आपका फ़ोन आपको बोल के बता देगा, जब भी आप अपने फ़ोन को चार्जर से कनेक्ट करेंगे या फिर आपके फ़ोन से मतलब कोई चार्जर हटा देगा तो आपका फ़ोन इस तरीके से आपको बोल के बता देगा, ठीक है? तो ये Setting अगर आप अपने फ़ोन में करना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से ये जो चार्जर वाली Setting है ना, आप अपने फ़ोन में कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपका वीडियो को लाइक करना है। इसके बाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को छोटा सा कमेंट भी लिख देना है, ठीक है? तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है नाइस ट्रिक, ठीक है? इस तरीके से यहाँ पर आपको नाइस लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ट्रिक लिख के सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी ट्रिक है और कैसे ये जो चार्जर वाली ट्रिक है आप भी अपने फ़ोन में कर सकते हैं। तो ये जो ट्रिक है, इस ट्रिक को करने के लिए आप सभी को अपने फ़ोन में ये वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहाँ से क्लिक करके आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है? डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको एप्लीकेशन में आने के बाद प्लस के बटन पर क्लिक करना है और सबसे पहले यहाँ पर आपको कनेक्टेड के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है? अब जैसे आप कनेक्टेड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो साउंड फ़ाइल है, ऑडियो फ़ाइल है ना, इसके ऊपर यहाँ पर आपको फ़ाइल के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है? अब जैसे आप फ़ाइल के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो ऑडियो फ़ाइल है ना, इसका भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, तो इसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है? तो सबसे पहले ये जो चार्ज वन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप सभी को इसे सेव कर देना है, ठीक है? आप सेव करने के बाद यहाँ पर आपको दोबारा से प्लस के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डिस्कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको दोबारा से फ़ाइल में जाना है और यहाँ पर ये जो चार्ज टू है इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको सेव कर देना है, ठीक है? अब जैसे आप सेव करेंगे उसके बाद जब भी आप अपने फ़ोन को चार्जर से कनेक्ट करेंगे ना,
आपका फ़ोन चार्ज में लग गया है।
तो इस तरीके से आपका फ़ोन आपको बोल के बताएगा, ठीक है? और जैसे ही कोई आपके फ़ोन से चार्जर को हटाएगा
किसी ने फ़ोन को चार्जर से हटाया है।
तो इस प्रकार से आपका फ़ोन दोबारा से आपको बोल के बता देगा, ठीक है? तो काफ़ी बढ़िया Setting है, यूज़ करके देखिए आपको मज़ा भी आएगा और ये Setting आपके काम में भी आएगी। Thank you.